सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं ठीक हैं, अच्छे हैं, मस्त और स्वस्थ हैं, अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रख पा रहे हैं। साथियों, पर्यटन पढ़ रहे थे अपन, पर्यटन पढ़ रहे थे तो घूम लेते हैं, आइएगा सैर करवा देते हैं आपके महोत्सव से, आज आपको वाकिफ करवाते हैं राजस्थान में कहां कहां कौन कौन से महोत्सव का आयोजन किया जाता है, इनकी चर्चा आज की क्लास में करेंगे। राजस्थान में रोपवे कहां कहां पे हैं, राजस्थान में शाही रेलगाड़ियां कौन कौन सी चलती हैं, सबकी बातें करने वाले हैं। बने रहिए हमारे साथ और कॉपी और पेन आप लेके बैठ जाइएगा, क्योंकि अपने को साथ साथ लिखते भी चले जाना है। ठीक है, चले आगे चलते हैं, करते हैं आज की क्लास को शुरू बिना किसी देरी के। और पहली ही स्लाइड में आपके पास आ रहा है कि अपने राजस्थान सरकार के द्वारा जो पर्यटन विभाग है उसके द्वारा कौन कौन से उत्सव का आयोजन किया जाता है, उनकी अपने को यहां पे चर्चा कर लेनी है। अब कौन कौन से उत्सव है, महोत्सव, इनमें नंबर एक पे अपन जिलों से चलेंगे। गंगानगर में कोई महोत्सव है क्या? नहीं है। हनुमानगढ़ में कोई महोत्सव नहीं है भाई साहब। लेकिन लेकिन यहां बात की जा रही बीकानेर की। बीकानेर में कोई महोत्सव है क्या? जी हां, बिल्कुल है। अब बीकानेर में कौन सा महोत्सव भैया? बीकानेर में एक महोत्सव नहीं है, दो हैं। कौन से हैं दो? एक तो बीकानेर में है ऊंट महोत्सव। कौन सा है? ऊंट महोत्सव है कहां पे? बीकानेर में। याद रख लीजिएगा, मैं यहां पे लिख देता हूं बीकानेर में कितने महोत्सव होंगे। बीकानेर में होंगे दो महोत्सव। कौन कौन से दो महोत्सव होंगे देख लेते हैं अपने। नंबर एक पे आपको याद रखना है कि ऊंट महोत्सव, ऊंट महोत्सव ये कहां पे होता है? तो अपन कहेंगे ऊंट महोत्सव ये बीकानेर। ऊंट महोत्सव कहां पे होता है? ऊंट महोत्सव बीकानेर में। इसके बाद नंबर दो, बीकानेर के अंदर एक चीज और लिख देते हैं अपने इधर करके यूं। बीकानेर के अंदर ही आपको पता है क्या होता है, बीकानेर में ही लगता है कोलायत मेला। कोलायत मेला। बीकानेर के बाद अपन आगे चलें, जैसलमेर में भी क्या कोई है क्या ऐसा मामला? बिल्कुल है, जैसलमेर में भी है। जैसलमेर में कितने हैं देख लेते हैं। एक नंबर जैसलमेर का ये ले लेते हैं, ये थोड़ा साइज छोटी कर लेते हैं ना, तीर ज्यादा बड़ा हो गया। और दूसरा नंबर जैसलमेर का ये ले लेते हैं अपने। कौन कौन से भाई साहब जैसलमेर में देखिएगा, जैसलमेर में एक तो होगा मरु महोत्सव, ये लिख दिया मैंने मरु महोत्सव, थार नहीं है, मरु महोत्सव है, याद रखना। और एक मैंने जैसलमेर में लिख दिया पतंग महोत्सव, पतंग महोत्सव।
उसके बाद गुरुजी क्या कोई बाड़मेर में के अंदर भी है क्या? बिल्कुल है बाड़मेर में भी। ये लो जी अपन ने बाड़मेर, ये बाड़मेर है। बाड़मेर में कौन कौन से महोत्सव है देख लेते हैं अपने। एक नंबर पे यहां लिख देते हैं और एक नंबर पे बाड़मेर वाला यहां लिख देते हैं, दोनों लिख देते हैं। आइए लो जी, एक नंबर पे बाड़मेर में आता थार महोत्सव। प्रश्न बनेगा सीधा सीधा कि थार महोत्सव कहां? बाड़मेर में। और थार महोत्सव के साथ याद रखिएगा वेलून महोत्सव भी कहां पे मनाया जाता है? अपने बाड़मेर में मनाया जाता है। उसके बाद प्रश्न बना शेखावाटी महोत्सव, ये लो जी शेखावाटी महोत्सव की बात करेंगे तो कहां पे है याद रखना है। शेखावाटी महोत्सव कोई एक जिले में तो है नहीं, ये तीन जिलों में मनाया जाता है। तीन जिले हैं कौन से आपको पता है, एक सीकर, एक चूरू, एक झुंझुनू है। शेखावाटी महोत्सव हो गया। इसके बाद आगे जैसे ही चलेंगे तो आएगा आपका हाथी महोत्सव। ये लो जी जयपुर जिला, ये जयपुर जिला है भैया। और जयपुर जिले में महोत्सव कौन कौन से हैं? नंबर एक पे हाथी महोत्सव है। हाथी महोत्सव के बाद फिर आगे बात करेंगे, हाथी महोत्सव के बाद यहां पे तीज महोत्सव है। तीज महोत्सव के बाद यहां पे फिर आगे बात करेंगे तो यहां पे आ जाता है गणगौर महोत्सव। भाई तीज का बड़ा महोत्सव जयपुर के अंदर है, हाथी महोत्सव कहां पे? जयपुर के अंदर है। साथ में और बात करेंगे आप कहां पे? जयपुर के अंदर पतंग महोत्सव भी मनाया जाता है। लो जी सारे ही लिख देते हैं अपने, एक एक करके सभी की चर्चा कर लेंगे अपने। नंबर एक पे जयपुर में कौन सा महोत्सव आता है? हाथी महोत्सव। हाथी महोत्सव कहां पे है? जयपुर में है। उसके बाद में हाथी महोत्सव के बाद में पतंग महोत्सव कहां? जयपुर में है। पतंग महोत्सव के बाद में तीज महोत्सव कहां है? जयपुर में है। और तीज महोत्सव के बाद में गणगौर महोत्सव भी कहां है? जयपुर में। लो जी भाई साहब हो गए। अब ये कहां कहां है ये तो देख लिया, और भी करेंगे नेक्स्ट में, इतने एक बार याद कर लीजिएगा। इनमें अब अपने को क्या देखना है कि ये महोत्सव मनाए तो जाते हैं, लेकिन कौन सा महोत्सव कब मनाया जाता है, कहां कहां की तो होगी बात। ऊंट महोत्सव कहां पे मनाया जा रहा है? तो भाई साहब जी अपन लिख देंगे ऊंट महोत्सव बीकानेर में है, ठीक बात है। बात करें मरु महोत्सव, पतंग महोत्सव ये कहां है? ये जैसलमेर में। बात करें थार महोत्सव, वेलून महोत्सव ये कहां है? ये बाड़मेर में।
अपने बात करें ये सारे के सारे महोत्सव कहां हैं? ये जयपुर में है। अपने बात करें शेखावाटी महोत्सव, ये तीन जिलों में, कौन कौन से तीन जिले आपको पता ही है। इसमें आ जाएगा चूरू भी आ जाएगा, प्लस के अंदर झुंझुनू भी आ जाएगा, और प्लस के अंदर भाई साहब सीकर भी आएगा। ये कहां जाएगा? अब अपने को करना क्या है, कुछ नया नहीं करना, अपने को केवल एक काम करना है, इनके महीने पता होने चाहिए। कैसे याद करें गुरुजी? मैं करवाऊंगा ना, क्यों चिंता करो। याद रखना है, ऊंट जन्म्यो, ऊंट जन्म्यो, ऊंट जन्म्यो तो मतलब जनवरी लिख सकूं के? अरे वाह गुरुजी वाह, बिल्कुल। ऊंट जन्म्यो, कटे जन्म्यो? मरु में जन्म्यो, मरुस्थल में जन्मे जनवरी महीने में। ऊंट महोत्सव भी जनवरी में, मरुस्थल महोत्सव भी जनवरी में। ऊंट जन्म्यो मरु में जन्म्यो, जना आती मारे लागू, जन्म्यो ऊंट मारे कुण लागू? आती। आती मारे, आती मारे, आती मारे, मतलब हाथी महोत्सव मार्च में। और हाथी के मारे? अरे हाथी के मारे, हाथी मारे थाप, हाथी मारे थाप, के मारे? थाप मारे। अरे वाह भाई वाह, थार महोत्सव कब है? फरवरी में। हाथी के मारी थाप मारी, हाथी के मारी थाप मारी। फरवरी, फरवरी को मतलब याद रखोगा कि कौन सो महीनो? दूसरो, और दूसरो दूसरा को दूसरो चौथो, यानी वेलून महोत्सव कौन से महीने में आता है? तो याद रखेंगे अप्रैल में आता है। एक काम तो हो गया। इसके बाद इनमें कोलायत महोत्सव या मेला आपको पता है, ये तो कार्तिक महीने में लगता है, तो कार्तिक तो नवंबर में भी आ जाता है, अक्टूबर में भी आ जाता है, कोई फिक्स नहीं है, ये तो तिथि के अनुसार लगने वाला मेला है। पतंग हमेशा सकरात में उड़ते हैं, तो पतंग महोत्सव भी सकरात जनवरी, और ये जनवरी से लेके फरवरी तक चलेगा। पतंग महोत्सव जनवरी और पतंग महोत्सव जनवरी, जनवरी के साथ याद रखना फरवरी में भी चलता है, अकेली जनवरी ही मत कर देना। उसके बाद तीज कब आएगी? तीज तीज की जगह आएगी श्रावण महीने में। इंग्लिश महीनों की बात करें तो जुलाई में भी आ सकती है और अगस्त में भी आ सकती है। गणगौर कब आएगी? चैत्र महीने में। चैत्र महीने का मतलब आप समझ सकते हैं, इसमें मार्च भी हो सकता है और इसमें अप्रैल भी हो सकता है, दोनों में से कोई भी एक हो सकता है, क्योंकि ये तो चैत्र महीने में आएगी तो आएगी तो आएगी भाई साहब, क्या कर सकते हैं अपन भी। तो ये आयोजित उत्सव है, शेखावाटी उत्सव है, इसमें याद रखिएगा ये जनवरी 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 के साथ में फरवरी, ये कौन सा उत्सव है? शेखावाटी उत्सव। हो गए जी।
ऊंट महोत्सव जनवरी में बीकानेर में, कोलायत मेला अक्टूबर नवंबर में बीकानेर के अंदर, मरु महोत्सव जैसलमेर में आता है जनवरी महीने में, पतंग महोत्सव जनवरी में बताई दिया, थार महोत्सव फरवरी में कहां पे? बाड़मेर में, वेलून महोत्सव अप्रैल के अंदर कहां पे आपका? बाड़मेर के अंदर है। तो एक बार इनको लिखिएगा, फिर आगे चलेंगे और भी चर्चा करेंगे, फटाफट से लिख लीजिएगा। वेरी गुड, हाँ जी चलें भैया आगे चलते हैं। अब इसके बाद जैसे ही आगे चलेंगे अपने और कौन कौन से हैं वो भी देख लेते हैं। अब जरा देखिएगा, अपन ने इधर तो बातें कर ली, अब यहां पे अलवर है। अलवर में कौन सा महोत्सव है? तो याद रखिएगा भैया, अलवर में जो महोत्सव है ना, वो महोत्सव आता है जिसका नाम आता है क्या, तो अपन कहेंगे अलवर में महोत्सव है जिसका नाम है मत्स्य महोत्सव। कौन सा महोत्सव? मत्स्य महोत्सव। सीधा सीधा प्रश्न बनेगा, मत्स्य महोत्सव का आयोजन कहां किया जाता है? तो अपन कहेंगे जी अलवर में किया जाता है। कहां? अलवर में। मत्स्य महोत्सव के बाद में ये लो जी, ये कौन सा जिला है? तो अपन कहेंगे ये भरतपुर जिला है। और भरतपुर जिले में जिस महोत्सव का आयोजन होता है वो है ब्रज महोत्सव। कौन सा महोत्सव? ब्रज महोत्सव। कहां पे आयोजन करवाया जा रहा है ब्रज महोत्सव का? भरतपुर के अंदर। ठीक है, प्रभाव क्षेत्र धौलपुर भी आ जाता है, लेकिन भरतपुर याद रखना है अपने को। इसके बाद में फिर आगे चलेंगे, आगे चलेंगे तो ये भाई साहब जी कोटा आ गया। कौन सा आ गया? कोटा। और कोटा में आपको दो याद रखने हैं, एक तो एडवेंचर याद रखना है, एक दशहरा याद रखना है। ठीक है, तो मुख्य रूप से जो कोटा में है वो कौन सा है? तो अपन कहेंगे दशहरा महोत्सव है। दशहरा महोत्सव ये कहां पे मनाया जाता है? दशहरा महोत्सव ये कोटा में मनाया जाता है। और दशहरा महोत्सव के साथ याद रखिएगा एडवेंचर भी कहां मनाया जाता है, यानी दशहरा के साथ आप याद लिख लीजिएगा एडवेंचर मेला या एडवेंचर महोत्सव लिख लीजिएगा, एक बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एडवेंचर महोत्सव। इसके बाद फिर प्रश्न बना कि मीरा महोत्सव कहां मनाया जाता है? मीरा महोत्सव ये चित्तौड़गढ़ में मनाया जाता है भैया। मीरा महोत्सव ये कहां मनाया जाएगा? तो अपन कहेंगे ये यहीं लिख देता हूं इसमें, मीरा महोत्सव ये मनाया जाता है चित्तौड़गढ़ में। मीरा महोत्सव के बाद फिर बात की अपन ने, यहां पे ये आ गया मेवाड़ महोत्सव। कौन सा महोत्सव आ गया भैया? ये आ गया जी मेवाड़ महोत्सव। ये कहां मनाया जाएगा? तो अपन कहेंगे मेवाड़ महोत्सव उदयपुर में मनाया जाएगा। मेवाड़ महोत्सव, मेवाड़ महोत्सव ये उदयपुर में मनाया जाता है। मेवाड़ महोत्सव के बाद में फिर बात करते हैं अपन, ये मेवाड़ है तो मारवाड़ भी कहीं ना कहीं मनाया जाता होगा, बिल्कुल मनाया जाता है, क्यों नहीं मनाया जाता। ये ले लीजिएगा मारवाड़ महोत्सव, मारवाड़ महोत्सव। और मारवाड़ महोत्सव के बाद में, मारवाड़ महोत्सव के बाद में अगर बात करते हैं अपने अजमेर की, कहां की बात करते हैं? अजमेर की बात करते हैं। अजमेर के अंदर भी याद रखना अपने को, एक तो पुष्कर का मेला लगता है। अजमेर में कौन सा मेला लगता है? अजमेर में अपन बात करेंगे पुष्कर का मेला लगता है ना। अब पुष्कर मेला कहां पे लगता है? अजमेर में लगता है, याद रखना है। लो जी मैं लिखी देता हूं, अजमेर में कौन सा मेला लगता है? पुष्कर मेला, यानी पुष्कर महोत्सव ही मान लीजिएगा आप इसको। ये तो हो गए कहां कहां। अब इनको क्या करना है, अपने को देखना है। क्या देखना है? कब लगते हैं, एक एक को देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, नो डाउट हो जाएगा सारा काम, निश्चिंत रहिएगा। मारवाड़ महोत्सव कौन से माह में आयोजित किया जाएगा? तो याद रखना है मारवाड़ महोत्सव अक्टूबर में आयोजित किया कहां जाएगा? तो अपन कहेंगे भाई साहब जी जोधपुर में आयोजित किया जाएगा, ठीक बात है। मेवाड़ महोत्सव कहां आयोजित किया जाएगा? उदयपुर में। फिर आपसे प्रश्न बने कब आयोजित किया जाएगा, तो याद रखना मेवाड़ महोत्सव उदयपुर में तो है, लेकिन ये अप्रैल महीने में आयोजित किया जाता है। मेवाड़ महोत्सव कौन से महीने में आयोजित किया जाता है? अप्रैल महीने में। हां देख लीजिएगा एक बार के लिए। उसके बाद प्रश्न बना कि अप्रैल महीने में यह आयोजित किया जाता है, तो मीरा महोत्सव जब मारवाड़ अक्टूबर में है तो मारवाड़ से ही मीरा थी, तो मीरा महोत्सव कौन से जिले में है? चित्तौड़ में है। और चित्तौड़ के अंदर ये जो महोत्सव है ये कौन से महीने में आयोजित किया जाता है? तो अपन कहेंगे अक्टूबर में। फिर बात करें पुष्कर मेला कब लगता है जी? पुष्कर मेला आपको पता है ये अजमेर में तो लगता है, और अजमेर में लगने के साथ आपको याद क्या रखना है, ये लगेगा कब? ये नवंबर के अंदर लगेगा, वो ही अक्टूबर नवंबर वाली बात, कार्तिक महीने में लगेगा। तो इसमें महीनों के, हिंदी महीनों के हिसाब से लगेगा, है ना। मत्स्य महोत्सव ये कहां पे है? तो अपन कहेंगे ये अलवर में है। और ये होगा कब उत्सव? ये सितंबर में होता है। मत्स्य महोत्सव का आयोजन कब करवाया जाता है? सितंबर के महीने में। कौन से जिले में? अलवर में। ब्रज महोत्सव का आयोजन कहां करवाया जाएगा? ये भरतपुर में करवाया जाएगा। कौन से महीने में करवाया जाएगा? फरवरी में करवाया जाएगा।
दशहरा महोत्सव का आयोजन कहां होगा? कोटा में होगा। और ये कौन से महीने में होगा? तो अपन कहेंगे ये अक्टूबर माह में होगा दशहरा महोत्सव। ये महत्वपूर्ण है। अक्टूबर में यहां तीन आ गए, जोधपुर का मारवाड़ आ गया, मीरा महोत्सव चित्तौड़गढ़ का आ गया और कोटा का आ गया दशहरा महोत्सव। ये कब है? अक्टूबर के अंदर करवाए जाते हैं आपके, ठीक है। तो एक बार इनको आप नोट कर लीजिएगा, फिर आगे और छोटे मोटे महोत्सव उनकी भी चर्चा अपन लोग करने वाले हैं, तो फटाफट से एक बार लिख लीजिएगा इनको, है ना। शाबाश। अच्छा, अजमेर में रह गया क्या? ये लिख लीजिएगा, रह गया तो ये लिख देता हूं मैं। अजमेर में एक आता है हिंडोला उत्सव, हिंडोला उत्सव, ये भी अजमेर में ही है, ये लगभग जुलाई अगस्त में होता है, लिख लीजिएगा ना साथ साथ। हाँ जी, और देखो कोई रह तो नहीं गया, रह गया हो तो फटाफट बताओ। एडवेंचर महोत्सव है ना, ये फरवरी में है कोटा में ही। हाँ, कोई छूट नहीं जाए भाई, देख लेना। हाँ, फिर चलें आगे। हाँ, एक बार इनको लिख लीजिएगा, फिर आगे की बात और करते हैं अपने। हाँ जी, चलें। अब और कौन कौन से हैं? और में देखिएगा, ये जैसे सिरोही आता है, और सिरोही में अपने को दो महोत्सव तो याद रखने ही रखने हैं। कौन से दो याद रखने हैं? एक तो ग्रीष्म महोत्सव और दूसरा याद रखना है शरद महोत्सव। दोनों है कहां पे? सिरोही में है। लो लिख देते हैं जी अपन। ये तो हो गया शरद महोत्सव, शरद महोत्सव। शरद महोत्सव के बाद में ये हो गया ग्रीष्म महोत्सव, ग्रीष्म महोत्सव। ये है कहां पे अपना? सिरोही के अंदर है जी। इसके बाद याद रखना अपने, ये वाला जो हिस्सा है बोले तो डूंगरपुर, और डूंगरपुर में भी आपको दो महोत्सव याद रखने हैं। इधर जगह नहीं, इधर लिख देते हैं अपने लोग, एक तो इधर लिख देंगे, यहां लिख देते हैं, तीर काफी बड़ा है अपने पास, चिंता करने की कोई बात नहीं है। और एक इसको इधर ले जाके लिख देंगे। लो जी, कौन कौन से दो हैं याद रखना। एक तो जोधपुर में आपका डूंगरपुर में आता है वागड़ महोत्सव, वागड़ महोत्सव।
और वागड़ महोत्सव के बाद में एक याद रखना है बेणेश्वर महोत्सव या मेला, बेणेश्वर महोत्सव या मेला। उसके बाद में आपको याद रखना है ये भरतपुर आ गया। भरतपुर में अभी अपन ने बात की थी एक ब्रज महोत्सव की, और ब्रज महोत्सव के साथ आपको एक चीज और याद रखनी है, यहां पे कृष्ण जन्माष्टमी का भी महोत्सव मनाया जाता है। कृष्ण जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी का महोत्सव भी यहां मनाया जाता है। इसके बाद ये बूंदी आ गई भाई साहब यहां पे, और बूंदी में जो महोत्सव मनाया जाता है उसे कहते हैं कजली तीज का महोत्सव। कजली तीज महोत्सव कहां मनाया जाता है कजली तीज महोत्सव? तो याद रखिएगा बूंदी में। बूंदी के बाद ये जो करौली वाला है यहां आप याद रखिएगा, यहां पे आता है महावीर जी का महोत्सव। किसका महोत्सव? महावीर जी का महोत्सव। महावीर जी, महावीर जी का महोत्सव कहां पे? अपने करौली के अंदर। अब ये महोत्सव कब कब मनाए जाते हैं ये भी काम की बात है ना, देख लेते हैं एक एक को अच्छे ढंग से आ, समझते हुए लिख लेते हैं अपने। एक नंबर से चले, ग्रीष्म महोत्सव कब मनाया जाता है? याद रखिएगा भैया, ग्रीष्म महोत्सव ये मनाया जाता है जून महीने में। और बात करें शरद महोत्सव, ये मनाया जाता है दिसंबर महीने में। चलो अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये दोनों हैं कहां पे? तो आपको पता है ये दोनों के दोनों ही कहां हैं, ये सिरोही के अंदर है। चलो ठीक बात। उसके बाद वागड़ महोत्सव कहां मना, कब मनाया जाता है? ये नवंबर महीने में। बात करें बेणेश्वर मेला कब मनाया जाता है? फरवरी में। और ये दोनों के दोनों हैं कहां पे? तो याद रखिएगा ये डूंगरपुर में है, डूंगरपुर में। इसके बाद आगे चलिए कृष्ण जन्माष्टमी। अब कृष्ण जन्माष्टमी तो कृष्ण जन्माष्टमी को मनाई जाएगी, है कहां पे? तो अपन कहेंगे भरतपुर में। उसके बाद फिर चले महावीर जी वाला कब मनाया जाएगा? अप्रैल में। है कहां पे महावीर जी का? करौली में है। और इसी प्रकार कजली तीज वाला महोत्सव कहां मनाया जाएगा? बूंदी में मनाया जाएगा। और मनाया कब जाएगा? तो याद रखिएगा भाई कजली तीज कब आती है? कजली तीज आएगी भाद्रपद महीने में, और भाद्रपद महीने में आएगी तो भाद्रपद महीना या तो जुलाई में या अगस्त में, क्योंकि हिंदी महीनों का फिक्स क्रम नहीं रहता है, ये आगे पीछे होते रहते हैं। तो एक बार इनको आप नोट कर लीजिएगा, ये सारी चीजें याद करनी है, केवल लिखवाने से काम नहीं चलेगा। भाई महोत्सव है, अभी आपको कितने शानदार ढंग से एक एक महोत्सव के बारे में बताया गया, तो इनको याद भी करना आपको साथ साथ नोट भी करना है मैप में, याद भी करना है। एक बार चलो रिपीट कर लेते हैं, मैं बोलता जाता हूं, आप देखते जाइएगा ना, उसके बाद फिर आगे चलेंगे।
तो देखिएगा एक नंबर से चले अपने, ऊंट महोत्सव हो गया, कोलायत मेला हो गया, फिर अपने मरु महोत्सव, पतंग महोत्सव की चर्चा की, हाथी महोत्सव कहां पे भैया? मार्च के अंदर, कहां? जयपुर में। गणगौर मेला लग गया जयपुर में, तीज मेला जयपुर में, पतंग है ही जयपुर में। वागड़ महोत्सव बेणेश्वर अभी पढ़ के आए डूंगरपुर। एडवेंचर कहां पड़ा? कोटा में। दशहरा कहां पड़ा? कोटा में। मत्स्य उत्सव कहां? अलवर के अंदर है। मेवाड़ महोत्सव कहां पे है? आपका उदयपुर के अंदर है। ग्रीष्म महोत्सव कहां पड़ा? आपने सिरोही में पढ़ा। और उसके बाद में आपका ये मेवाड़ महोत्सव कहां पड़ा? उदयपुर में। मारवाड़ कहां पड़ा? उदयपुर के अंदर। उसके बाद में अपने मत्स्य महोत्सव अलवर में, ब्रज महोत्सव भरतपुर में, दशहरा कोटा में, एडवेंचर कहां पड़ा? कोटा में। मीरा महोत्सव कहां पे भैया? ये आपका चित्तौड़गढ़ में है। और इसके बाद में ये और बच गए, ये और देख लो आप, है ना। फिर आगे चलते हैं अपने, शाबाश। इस वाले को है ना आप डिग महोत्सव भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। भरतपुर में जो कृष्ण जन्माष्टमी को लगता है इसको आप क्या कह सकते हैं? डिग महोत्सव भी इसको आप कह सकते हैं। हाँ लिखिएगा। उसके बाद एक मैप में और आपको बताता हूं दो चार चीजें। हाँ जी चलें आगे चलते हैं। अब इसके बाद आपको कुछ महोत्सव और याद रखने हैं, जैसे कि प्रश्न बन जाए कि ये अपना पाली है तो पाली में कौन कौन से महोत्सव हैं, चलो जी देख लेते हैं। पाली में एक ही आ गया उत्तरी, हाँ एक ही आ गया पाली में, एक ही आ गया पाली में, तीन हो गए, हो गए तीन, बहुत हैं इतने, पाली में इतने करवा देंगे, बहुत है, है ना। चलो अब भाई साहब पाली में है कौन कौन से, एक तो गोड़वाड़ महोत्सव, कौन सा महोत्सव है तो आप लिख सकते हैं पाली के अंदर गोड़वाड़ महोत्सव, इधर लिख देता हूं मैं गोड़वाड़ महोत्सव। कौन से माह में यह महोत्सव आयोजित किया जाता है तो आप कह सकते हैं यह अप्रैल में आयोजित किया जाता है। कहां पे? पाली के अंदर। गोड़वाड़ महोत्सव के बाद में शास्त्रीय नृत्य महोत्सव, शास्त्रीय नृत्य महोत्सव ये भी पाली के अंदर कौन से महीने में, तो अपन कहेंगे अगस्त महीने में। उसके बाद पाली में आता रणकपुर महोत्सव, रणकपुर महोत्सव। और ये कब मनाया जाएगा? तो अपन कहेंगे भैया ये मनाया जाएगा नवंबर में। अब ये नवंबर में मनाया जाएगा तो फिर आप प्रश्न आएगा, एक आता है शिल्पग्राम महोत्सव। कौन सा महोत्सव? ये रहा उदयपुर, और उदयपुर में भैया अपन यहां लिख देते हैं शिल्पग्राम महोत्सव, शिल्पग्राम महोत्सव। और शिल्पग्राम महोत्सव मनाया कहां जाता है? तो आप कहेंगे शिल्पग्राम महोत्सव ये उदयपुर में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? दिसंबर में। इसके बाद एक उदयपुर में एक महोत्सव और है, प्रश्न बनेगा आदि महोत्सव कहां मनाया जाता है? तो आपका उत्तर बनेगा आदि महोत्सव अभी शुरुआत किया गया, इसका फिक्स नहीं किया गया महीना, पहला पहला मनाया गया है। उसके बाद मैंगो महोत्सव, ये कौन सा महोत्सव आ गया? आम की विभिन्न प्रजातियों के लिए, यानी प्रदर्शनी की गई थी आम की प्रजातियों की। ये मैंगो महोत्सव कहां पे है? तो भैया याद रखिएगा मैंगो महोत्सव ये आपका लगता है बांसवाड़ा में। और पहला पहला मैंगो महोत्सव है ये जून महीने में लगाया गया। यानी यहां अपने दक्षिणी राजस्थान में जो आम जितने भी होते हैं, इन आम की सभी जो किस्म है, इन सबको यहां पे प्रदर्शित किया गया ताकि लोगों को अपने राजस्थान में होने वाले आम के बारे में पता चले ना राजस्थान में क्या आम है, क्या खास है। वो आम खास नहीं है, आम खाने वाला फलों का राजा जिसे अपन कहते हैं, उस आम की यहाँ पे बात की गई। ये कहां पे? ये बांसवाड़ा के अंदर। कहां पे भैया? बांसवाड़ा में। तो बचे हुए उत्सव ये आपके हो गए, ठीक है। तो एक बार इनको भी आप नोट कर सकते हैं। आपकी इच्छा हो तो एक और लिख दूं क्या? ये इधर फोटोग्राफी महोत्सव जयपुर में, ये जयपुर में तो नहीं पहुंचा है तीर। फोटोग्राफी महोत्सव कहां पे? जयपुर में। जयपुर तक पहुंचा दूंगा, बाकी कई होशियार कहेंगे बोले गुरुजी को ये नहीं पता जयपुर कहां पे, ये जयपुर है, ठीक है। तो ये हो गया फोटोग्राफी महोत्सव, ठीक है। तो एक बार के लिए आप इनको देख सकते हैं, उसके बाद फिर आगे अपन और भी चर्चाएं अपने को करनी है। हाँ जी चलें, तो ये अपन ने देखा। अब बात आती है राजस्थान में रोप वे। क्या होता है रोप वे, समझते हैं? नहीं समझते तो मैं समझाता हूं। और रोप वे का मतलब आप यूं समझिएगा, जिस वे को रोप रोप कर बनाया गया है उसे क्या कहते हैं? रोप वे कहते हैं।
अरे ऐसा है क्या, जिस वे को, जिस रास्ते को रोप रोप कर बनाया गया उसको रोप वे कहते हैं, है ना। जिसे बंदरगाह किसे कहते हैं, बंदर ने कूद कूद के गा दिया उसे बंदरगाह कहते हैं। वैसे ही रोप रोप के बना दिया रोप, ऐसा कुछ नहीं है। वैसे बात सही भी है। यानी ये जो आप देख रहे हैं, ये यहां पे आपको दिख रहा होगा, शायद तक इमेज दिख रही है आपको, सही बात है, रोप रोप के ही बनाया गया है। यहां देखिएगा आप, जैसे पहाड़ी है, अब ये पहाड़ी के नीचे वाला भाग है, यहां ये बड़े बड़े क्या लगा दिए जाते हैं, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये क्या है, बड़ा पिल्लर ही तो और क्या है, ठीक है। ये जो यहां पे खंबे लगा दिए जाते, लाइट वाले खंबे नहीं लगाते क्या, बड़ी बड़ी लाइन वाले, वैसे यहां पे खंबे लगा दिए जाते हैं। अब एक खंबा यहां लगा दिया, एक बीच में लगा देंगे, एक ऊपर लगा देंगे, और उसके बाद इसमें क्या करेंगे, इसके अंदर करेंगे भाई साहब, ये यहां पे वायर डाला जाता है, पक्का तार, ये यहां पे तार डाला जाता है। अब ऊपर पहाड़ी के ऊपर एक और लगा रखा है, यहां पर दो तीन जितने भी लगा रखे हैं। फिर इनमें क्या करते हैं, नीचे यहां पे मशीन रहती है और उससे क्या किया जाता है, वो नीचे पूरा सिस्टम चलता है और वो वायर यूं चक्कर लगाता रहता है। ये चक्की वाला पट्टा नहीं रहता क्या, इस प्रकार आप यूं मान लीजिएगा। अब इसके एक ट्रॉली यहां लटक रही है, एक ट्रॉली इसके यहां लटक रही है, एक ट्रॉली इसके यहां लटक रही है। अब ये घूमता रहेगा भाई साहब, ठीक है। अब ये वाला यहां जैसे मान लीजिएगा ये पहाड़ी के नीचे वाला भाग है, ये पहाड़ी के ऊपर वाला घूमता घूमता यहां पहुंचा, सवारी उतरी, यहां से चढ़ेंगे, फिर पहुंचा, फिर उतरी, ये सिस्टम चलता रहता है पूरा का पूरा, है ना। तो ये है रोपवे। तो राजस्थान में पहला पहला रोपवे याद रखना है, राजस्थान में पहला पहला रोपवे ये कहां लगाया गया या कहां खोला गया, तो याद रखिएगा ये सुंधा माता क्षेत्र कहां पे है, ये भीनमाल के अंदर है। भीनमाल बोले तो जालोर में है। तो आप लिख सकते हैं यहां पे क्या लिखेंगे, ध्यान देंगे, आप लिखे राजस्थान का, अरे एक मिनट बड़ा हो गया थोड़ा सा, हाँ आप यहां पे लिख सकते हैं राजस्थान का प्रथम रोपवे, प्रथम रोपवे। अब आपसे यह पूछ लिया जाए राजस्थान का प्रथम रोपवे कहां पे, तो आपका उत्तर क्या बनेगा, राजस्थान का प्रथम जो रोपवे है ये सुंधा माता। सुंधा माता है कहां पे, तो याद रखना राजस्थान का प्रथम रोपवे सुंधा माता क्षेत्र में है, और सुंधा माता है कहां पे, जालोर में है। अब अगला प्रश्न है कि इसकी पहला ही है तो इसकी तारीख भी आ सकती है क्या? बिल्कुल आ सकती है, यानी 20 दिसंबर, 20 दिसंबर 2006 को यहां पे रोपवे बनकर तैयार हुआ, उद्घाटन हुआ, चालू हो गया। इसकी लंबाई की बात की जाती है, राजस्थान में जो रोपवे हैं इनमें जो लंबा है सबसे वो यही है। कितने मीटर लंबा है? 800 मीटर लंबा है। यानी इस बात को आप ये भी कह सकते हैं कि ये पॉइंट में 8 किलोमीटर है। पॉइंट में कितना किलोमीटर है? 8 किलोमीटर है। तो पॉइंट आठ किलोमीटर वाले लफड़े को तो छोड़ ही दो, कहीं कंफ्यूज हो जाओगे। लंबाई कितनी? 800 मीटर है। तो लंबाई 800 मीटर अभी तक राजस्थान के किसी रोपवे की है नहीं। तो राजस्थान का, कहां का? राजस्थान का सबसे लंबा रोपवे कौन सा है? राजस्थान का सबसे लंबा रोपवे, तो भाई साहब आपका उत्तर बन जाएगा राजस्थान का सबसे लंबा रोपवे है वो सुंधा माता वाला है। कब स्थापित किया गया था? 20 दिसंबर 2006 को किया गया था। लंबाई कितनी है इसकी? 800 मीटर है और राजस्थान का ये सबसे लंबा रोपवे है ना। इसको नोट करें, फिर आगे चलते हैं। अब दूसरी बात आती है दूसरा रोपवे, वो पहला रोपवे था, यहां मैं लिख देता हूं ये दूसरा रोपवे है। ये दूसरा रोपवे है कहां पे? दूसरा रोपवे कहां पे है? तो साथियों याद रखिएगा ये है करणी मनसा माता। कौन सी माता? करणी मनसा माता। और ये करणी मनसा माता है कहां पे? तो याद रखेंगे करणी मनसा माता उदयपुर के अंदर। करणी मनसा माता उदयपुर में राजस्थान का दूसरा रोपवे है। पहला कहां था? भीनमाल जालोर में। बोले तो अपने आ, कौन सा सुंदा माता वाला। अगर भीनमाल ऑप्शन नहीं मिले तो जसवंतपुरा की पहाड़ियां कर देना, क्योंकि ये जसवंतपुरा ब्लॉक में पड़ता है, ठीक है। तो याद रखना है जसवंतपुरा अगर ऑप्शन मिले तो जसवंतपुरा ही करना आपको। ये कहां पे है? ये करणी मनसा माता मंदिर कहां पे? उदयपुर के अंदर है। अब प्रश्न बना इसका उद्घाटन कब हुआ? वो 2006 में, ये 2008 में। आठ कितनी रे? आठ कितनी रे? आठ कितनी? आठ ही आठ थी। आठ तारीख थी, छह का महीना था और 2008 की साल थी। यानी आपको लिखना है ये कब? ये 8 जून 2008 को। कितनी जून को? 8 जून 2008 को था इसका उद्घाटन। और अगर इसकी लंबाई की बात की जाए, इसकी लंबाई की बात की जाए तो तीन सौ सत्यासी मीटर लंबा है। कितना लंबा है भाई साहब? तीन सौ सत्यासी मीटर ये लंबा आपका है। कौन सा है तीन सौ सत्यासी मीटर लंबा? तो याद रखिएगा करणी मनसा माता वाला और रोपवे है, ठीक है। अब चलते हैं आगे फिर अपन तीसरे रोपवे की ओर। तो एक बार इसको आप नोट कर लीजिएगा, है ना, फिर चलेंगे आगे, यही रहने देते हैं। हाँ लिखिएगा भाई फटाफट से।
अब आगे आता है आपका तीसरा, तो ये राजस्थान का तीसरा रोपवे है। ये कहां पे भैया? तो याद रखेंगे ये राजस्थान का तीसरा रोपवे। आपको ध्यान है सावित्री माता का मंदिर कहां पे? पुष्कर में। पुष्कर बोले तो अजमेर में। तो राजस्थान का तीसरा रोपवे ये कहां पे? सावित्री, सावित्री माता मंदिर। और है कहां पे सावित्री माता मंदिर? तो अपन कहेंगे पुष्कर में। और पुष्कर आप जानते हैं कहां है? पुष्कर है अजमेर में। अब अगली बात बनी कि इसका उद्घाटन कब किया गया? 2000 भाई पहले का 2006 में, दूसरे का 2008 में, तीसरे का 2016 में, चौथे का 2019 में। अब तीसरे का है तो 3 तारीख आएगी, तीसरे का <laughs> वैसे कोई फिक्स नहीं है, ये संयोग है, है ना। तो याद रखिएगा 3 मई 2016, 3 मई 2016 को। इसकी लंबाई कितनी है? 700 मीटर इसकी क्या है लंबाई है। तो यहां आप एक चीज एडिशनल और लिख सकते हैं, राजस्थान का, राजस्थान का दूसरा लंबा रोपवे, राजस्थान का दूसरा लंबा रोपवे कौन सा है? तो भाई साहब अपन कहेंगे राजस्थान का दूसरा लंबा रोपवे है ना, ये आपका है सावित्री माता वाला। कहां पे? पुष्कर अजमेर में। कितने मीटर लंबा है? 700 मीटर लंबा है। कितने मीटर लंबा है? 700 मीटर। अब बात करते हैं इसके बाद में तो आ जाता है आपका 24 मई 2019 को उद्घाटन हुआ इसका। कब हुआ इसका उद्घाटन? 24 मई 2019 को। और ये है कहां पे? तो याद रखना ये सामोद हनुमान जी का मंदिर कहां पे? जयपुर में। तो आप लिख सकते हैं सामोद हनुमान जी का मंदिर, सामोद हनुमान जी का मंदिर है कहां पे? जयपुर में। और अगर इसमें उद्घाटन तो हो गया इसका, लेकिन अगर इसकी लेंथ की बात की जाए तो ये 380 मीटर लंबा है, 380 मीटर इसकी क्या है लंबाई। अब आपसे लंबाई के आधार पे क्रम पूछा जाए ना, तो आप क्या बताएंगे? लंबाई के आधार पे क्रम पूछा जाए, यहां मैं लिख देता हूं लंबाई, इसके आधार पे क्रम पूछा जाए तो आपको ध्यान रहना चाहिए 800 मीटर लंबा कौन सा है? 800 मीटर ये सुंदा माता वाला है। इसके बाद में 700 मीटर लंबा कौन सा है? ये सावित्री माता वाला है। इसके बाद 300 मीटर कौन सा है? ये आपका उदयपुर वाला है। और 380 मीटर कौन सा है? ये आपके जयपुर वाला है। तो लंबाई के आधार पर अगर क्रम बने तो आप आराम से इस टाइप में बता सकते हैं। नंबर एक पे लंबाई सबसे ज्यादा किसकी है? तो अपन कहेंगे सबसे ज्यादा लंबा है सुंदा माता वाला। इसके बाद फिर आगे चलें, ये कौन सा है? ये सावित्री माता वाला, पुष्कर वाला है। उसके बाद ये कौन सी माता है भाई साहब? यहाँ पे, यहाँ मनसा माता है, बोले तो उदयपुर वाली। और यहाँ पे कौन सी माता है? यहाँ माता नहीं है, यहाँ बालाजी महाराज है। कौन से? हनुमान जी। कहाँ वाले? जयपुर वाले हैं। ठीक है, तो ये कुल मिला के ये रोपवे, समझ में आ रही बात? कुछ रह गया बाकी तो मैं बैक करूं, कर ही देता हूं ना, कुछ रह गया हुआ। ये देखिएगा, हाँ यहां से आप नोट कर सकते हैं, फटाफट कर लो, है ना, कोई चीज रह गई या छूट गई तो, ताकि फिर आगे की बात अपन और करें। हाँ भैया, इसके बाद इसको देख लीजिएगा, इसके बाद इसको देख सकते हैं आप, इसके बाद अब ये क्या है भैया? ये है शाही रेलगाड़ी, राजसी ठाठ बाट से चलने वाली गाड़ी। मैंने क्या कहा? राजसी ठाठ बाट से चलने वाली गाड़ी कौन सी है? ये। इसका शुरुआत में नाम क्या था? शुरुआत में नाम था राजस्थान व्हील्स। अब क्या है? हेरिटेज शब्द जुड़ गया, बस ये नाम बदलने की कहानी और कुछ नहीं है। याद इतना ही रखना है, राजसी ठाट बाट वाली शाही रेलगाड़ियां हैं जिनके अलग ही आप देख लीजिएगा अंदर, ये ट्रेन के अंदर का मामला है, भारत में भी ट्रेनें ऐसी होती हैं, ये देख लो कितना मतलब आलीशान काम है। इधर देखो, इधर इधर देखो नीचे, ये ये आते हैं, लाख लाख रुपए किराया भाड़ा यही दे सकते हैं, अपन भी दे सकते हैं क्या? दे सकते हैं, क्यों नहीं दे सकते गुरुजी, दे सकते हैं। तो घूमिएगा, आनंद लीजिएगा, है ना, शाही रेलगाड़ियों का। तो अपन बात करते हैं इस शाही रेलगाड़ी की, एक एक इसका जो बिंदु है वो अपन देख लेते हैं। यहां पे आपको याद रखना है ये कौन सी रेलगाड़ी है? पैलेस ऑन व्हील्स है। कौन सी है भैया? ये है पैलेस, पैलेस ऑन व्हील्स। ये प्रारंभ कब की गई थी? तो याद रखना है ये 26 जनवरी, कितनी जनवरी? 26 जनवरी। कौन सी? बयासी, उन्नीस सौ बयासी को प्रारंभ की। और 13 वर्ष बाद में, 26 जनवरी को प्रारंभ की, 13 वर्ष बाद में इसको बड़ी लाइन पे शुरू कर दिया। यानी मैं कह सकता हूं कि उन्नीस सौ पिचानवे में, उन्नीस सौ पिचानवे ईस्वी में बड़ी लाइन पर इसको शुरू कर दिया। बड़ी लाइन पर शुरू कर दिया। और बड़ी लाइन पर शुरू करने के बाद में अब आएगी काम की बात और मुद्दे की बात जो आपको याद रखनी है कि इसका पैलेस ऑन व्हील्स से नाम कब बदला गया 2017 में। तो आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, दिसंबर 2017 में। कब भाई साहब? दिसंबर 2017 में इसका नाम है, इसका नाम बदल दिया, इसका नाम बदला, नाम बदल दिया गया। और नाम बदल के क्या कर दिया जाता है? नाम बदल दिया गया, नाम बदल के इसका रखा जाता है क्या? तो सुनिएगा, इसका नाम रखा जाता है हेरिटेज पैलेस ऑन व्हील्स। क्या रखा जाता है? Heritage palace on wheels, heritage palace on wheels. अब प्रश्न बनेगा कि इसका संचालन कौन करता है? तो स्वाभाविक बात है, रेल है तो रेल का संचालन तो भारतीय रेलवे करेगा, लेकिन ये इतना राजसी ठाट बाट इसमें ये कहां से आया? ये आरटीडीसी। तो आप लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं महत्वपूर्ण डाटा कि इस रेल का संचालन, ये संचालन कौन करता है? ये इंडियन रेलवे और साथ में, साथ में RTDC, RTDC Rajasthan tourist, Rajasthan tourist development जो कॉर्पोरेशन है, टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, राजस्थान पर्यटन विकास निगम और भारतीय रेलवे, ये दोनों मिलकर इसका क्या करते हैं? संचालन। इसमें कुल मिला के कोच या डिब्बे कितने हैं? इसमें चौदह कोच हैं और इनके नाम जो है ना, ये नाम रियासतों के आधार पर हैं। किसके आधार पर हैं? रियासतों के जो नाम थे, रियासतों के नामों के आधार पर इसके नाम है। जैसे जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, नामों के आधार पर इसके नाम। उसके बाद में ये क्या है, ये साप्ताहिक रूप से चलती है, वैसे दिल्ली से चलती है और ये घुमाते फुराते आगरा तक पहुंच जाती, ठीक है। तो इसका जो रूट चार्ट है वो है दिल्ली से आगरा, है ना। आप लिख भी सकते हैं लिखना चाहें तो, जैसे दिल्ली, दिल्ली से जयपुर, जयपुर से बीकानेर, बीकानेर से जैसलमेर होते हुए जैसलमेर, और जैसलमेर होते हुए भाई साहब ये जाती है जोधपुर, जोधपुर के बाद में उदयपुर, फिर ये पहुंचती है चित्तौड़गढ़, फिर ये सवाई माधोपुर जाती है और फिर आगरा में जाके रुक जाती है। यानी सात दिना ताण टकाटक घुमाया जाए था, किरायो तो लागे वो मोटे यार, बाकी से आनंद आया है नहीं। जिसरो सो या देख कौन लागे गए, देखो ए देखो, ए हाय आय हाय हाय ए की रेलगाड़ी में घूम लाना। आपने तो रेलगाड़ी में जे एससी टीयर में बैठ जाओ तो यहाँ जिसरो शौक है, रुपया तो भी में चरमराट सौ लागे, हजार बारह सौ लागे जना, लेकिन फिर ही चलो कोई नहीं, आप डेढ़ सौ वाली यात्रा कर लिया, कहीं दिक्कत करना, ठीक है, लोकल डब्बा में ठीक है। तो आ आ गई कौन सी, पैलेस ऑन व्हील्स। देखिएगा मैंने यहां तीन चीजें आपको बताई हैं। पैलेस ऑन व्हील्स शुरुआत में इसका नाम था, आगे दूसरी का नाम भी बदलेगा फिर। उन्नीस सौ पिचानवे में बड़ी लाइन पे शुरू की, सत्रह में इसका नाम बदला, हेरिटेज पैलेस ऑन व्हील्स कर दिया। इसका रूट चार्ट क्या है, दिल्ली, जयपुर, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर, आगरा चली जाती है। बात आई इसका संचालन कौन करता है, इंडियन रेलवे करता है, आरटीडीसी करता है। सात के अंदर इसके कोच, चौदह कोचर नाम रियासतों के नाम के आधार पर इसके नाम रखे गए हैं। फटाफट से आप जानकारी नोट कर सकते हैं, है ना, फटाफट से जानकारी नोट कर लो भाई साहब, है ना। इसमें दो रेस्टोरेंट भी हैं, द महाराजा और द महारानी। आप ये इधर बची नहीं जगह, मैं लिख देता हूं, फिर भी लिख देता हूं, नहीं बची फिर भी आप लिख सकते हैं द महाराजा। इसमें दो रेस, रेस्तरा हैं, द महाराजा और द महारानी। आई हाय कितना शाही अंदाज है ये, वैसे बनाई गई शाही लोगों के लिए है ना, तो अंदाज तो शाही होगा ही। फिर इसके बाद इसमें एक चीज और लिखनी थी, इसका स्लोगन था वन वीक इन वंडरलैंड। इसका स्लोगन है, slogan slogan one week in Wonderland, ये है पैलेस ऑन व्हील्स, इसका नाम बदल के कर दिया हेरिटेज ऑन व्हील्स, ठीक है, हाँ जी। अब इसके बाद आगे बात करें अपने, एक और ट्रेन आती है जिसका नाम लिख सकते हैं आप रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स। साथियों गौर करना, इस ट्रेन का संचालन किया जाता है 2009 में।
कब शुरू की जाती है? 2009 में। और यहां याद करने वाली बात क्या है, शुरुआती नाम क्या है? रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स। कब शुरू की गई? 2009 में। और 2017 में, 2017 में इसी का नाम कर दिया, इसी का 2017 में इसका नाम कर दिया palace on wheels, palace on wheels. अभी मैंने कहा पैलेस ऑन व्हील्स शुरुआत में अलग गाड़ी थी जिसका नाम बदल के कर दिया था हेरिटेज, हेरिटेज व्हील्स, है ना, ये देखिएगा इसका नाम कर दिया हेरिटेज पैलेस ऑन व्हील्स। जबकि बात करें अपने इस राजस्थान रॉयल राजस्थान का नाम बदल के क्या कर दिया, पैलेस ऑन व्हील्स कर दिया। ये भी अपने आप के अंदर लग्जरी ट्रेन है भाई साहब। कैसी ट्रेन है ये? लग्जरी, लग्जरी व महंगी ट्रेन है। और ये जो ट्रेन है लग्जरी और महंगी ट्रेन रॉयल राजस्थान, इसका संचालन भी कौन करता है? इसका संचालन भी इंडियन रेलवे और आरटीडीसी के द्वारा किया जाता है। ठीक है, ये आगे आपका रॉयल राजस्थान ऑन व्हील्स। इसके बाद में आप और एक चीज लिख सकते हैं, कोच का नाम। इसमें जो कोच के नाम है, कोच के नाम राजस्थान के महलों के नाम पर है, राजस्थान के महलों के नाम पर, महलों के नाम पर। ठीक है, तो ये नोट कर लीजिएगा, फिर आगे चलते हैं अपने और भी कुछ चर्चा करते हैं। एक आता है फेरी क्वीन। प्रश्न आ जाए कि फेरी क्वीन क्या है? ये भाप इंजन से चलने वाली रेलगाड़ी थी, भाप इंजन से चलने वाली, चलने वाली पुरानी रेलगाड़ी, और इसका जो एरिया था स्पेशल शेखावाटी क्षेत्र में ये चलती थी। उसके बाद एक आती है the great Aravali safari train, the great Aravali safari train, ये मतलब अजमेर से राजसमंद, उदयपुर देते हुए चलती है। ठीक है, अजमेर, राजसमंद, उदयपुर के जितने भी अपन कहें अरावली वाला जो पर्यटक स्थल है उनके लिए स्पेशल चलाएगी। उसके बाद में आप लिख सकते हैं पर्यटन के क्षेत्र में ही एक चलती है जयपुर प्राइड, जयपुर प्राइड, ये डबल डेकर बस है, जयपुर में चलती है। डबल डेकर बस कहां चलती है? डबल डेकर बस जयपुर में चलती है। उसके बाद में एक पर्यटन के क्षेत्र में ही है धोरा एक्सप्रेस, धोरा एक्सप्रेस, और ये बीकानेर के लाडेरा गांव में चलती है, बीकानेर के लाडेरा गांव में, लाडेरा गांव में। तो ये थी अपनी आज की बातें, आज की क्लास, ट्रेन वगैरह की अपन ने बातें की, कौन कौन सी हैं, बाकी और भी चर्चा करेंगे, इनको आप लिख लीजिएगा। मिलते हैं नई क्लास में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।